नमस्ते मित्रों, Prabhasakshi चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हर साल सावन के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Nag Panchami का त्यौहार पूरे देश में मनाया जाता है। एक पौराणिक कथा के अनुसार राजा परीक्षित की मृत्यु तक्षक के नाग के डसने से हुई थी। परीक्षित के पुत्र जन्मेजय को बड़ा कष्ट हुआ था। उन्होंने इस सृष्टि के संपूर्ण नागों को सर्प यज्ञ में जलाकर भस्म कर देने की प्रतिज्ञा कर ली थी। यज्ञ में पूरी पृथ्वी के नाग आकर जलने लगे। जब ये बात आस्तिक मुनि को मालूम हुई तो वे तुरंत राजा जन्मेजय के पास पहुँचे। आस्तिक मुनि ने राजा जन्मेजय को समझाया और यज्ञ रुकवाया। जिस दिन ये घटना घटी उस दिन सावन शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि थी। उस दिन आस्तिक मुनि के कारण नागों की रक्षा हुई थी। तब से Nag Panchami पर्व मनाने की शुरुआत हुई। यज्ञ की आग को ठंडा करने के लिए आस्तिक मुनि ने उसमें दूध डाला था। इस मान्यता की वजह से Nag Panchami पर नागदेव को दूध चढ़ाने की परंपरा प्रारंभ हुई। स्कंद पुराण के अनुसार Nag Panchami के दिन सर्प पूजन अथवा नाग पूजन करने से हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और पूरे साल सर्प भय से मुक्ति मिलती है। इस दिन अपने मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ गोबर से सर्पों की आकृति बनाकर अनंतनाग, वासुकी नाग, शेषनाग, कालिय नाग तथा तक्षक का ध्यान करते हुए नाग प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए। नागदेव को जल, दूध चढ़ाने के बाद हल्दी, रोली, चावल और फूल चढ़ाना चाहिए। तत्पश्चात धूप दीप जलाकर मिष्ठान का भोग लगाना चाहिए। हमारे पंचांग के अनुसार इस साल Nag Panchami की पूजा का मुहूर्त नौ अगस्त की सुबह पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक, दोपहर में ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक और शाम को छः बजे से लेकर आठ बजे तक रहेगा।
इस समय में पूजा करना शुभ फलदायी होगा। Nag Panchami के दिन नागों की सुरक्षा का संकल्प लेना चाहिए। जिन जातकों की कुंडली में काल सर्प दोष होता है उन्हें Nag Panchami की पूजा जरूर करनी चाहिए। राहु केतु से जुड़े दोषों के निवारण के लिए Nag Panchami का दिन सर्वोत्तम दिन माना गया है। Nag Panchami पर भगवान शिव की पूजा करें और शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। संभव हो तो Nag Panchami के दिन चांदी से बने नाग नागिन की पूजा करें और पूजा के बाद इसे बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। इससे कई प्रकार के दोषों से मुक्ति मिल जाती है। Nag Panchami के दिन सांपों को दूध से स्नान जरूर कराएं। मान्यता है कि उनकी पूजा से व्यक्ति को अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। ध्यान रहे कि Nag Panchami पर भगवान शिव और नाग देवता का दूध से अभिषेक करने के लिए तांबे के लोटे का प्रयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए। आज के दिन जल से अभिषेक के लिए दूध अर्पित करने के लिए पीतल के लोटे का इस्तेमाल करना चाहिए। Nag Panchami के दिन नागों को भूल कर भी कष्ट नहीं पहुंचाना चाहिए। इसके अलावा Nag Panchami पर नुकीली और धारदार चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। Nag Panchami पर जमीन की खुदाई भी नहीं करनी चाहिए। आप सभी को Nag Panchami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।